बहुत स्वागत है आपका अपना Science Skill चैनल पे। मैं आज लेकर हाजिर हूँ MMHAPU Maulana Mazharul Haq RBN partial university, जिसका अभी एग्ज़ाम चल रहा है बीएड का। सेशन 2020 और 22 है। इसमें जो अभी एग्ज़ाम चल रहे हैं, मैं एग्ज़ाम में आने वाले क्वेश्चंस का एनालिसिस लेकर आया हूँ। आज जो सब्जेक्ट है साथियों, आज इस सब्जेक्ट का नाम था हेल्थ एंड एजुकेशन और इससे रिलेटेड इम्पोर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। जैसा कि आपको दिख रहा होगा, दो घंटा का क्वेश्चन है, चालीस मार्क्स का क्वेश्चन आता है। इसमें भी इंट्रोडक्शन दिया है, इंस्ट्रक्शन कि परीक्षार्थी अपना जो उत्तर है अपने शब्दों में दें और एक इकाई से एक एक का चयन करते हुए तीन प्रश्नों का जवाब देना है, जैसे कि पहले आप लोगों को वीडियोज में पता चला होगा। यहाँ पे यूनिट वन के दो क्वेश्चंस हैं। सबसे पहले क्वेश्चन के बारे में डिस्कस करते हैं। पहला क्वेश्चन है, which are the most common health problems and disease people face in the present time, suggest remedies for those disease. यानी कि इंग्लिश में हुआ। अब हम सेकंड क्वेश्चन देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? सेकंड क्वेश्चन है, सॉरी फर्स्ट का ही पहले हिंदी में आप समझ लीजिए। लिखा है कि वर्तमान समय में लोगों की सबसे आम स्वास्थ्य समस्या और बीमारी का सामना करना पड़ता है, उन बीमारियों के लिए उपाय सुझाना है। और यूनिट वन का दूसरा क्वेश्चन था, what do you mean by health education, why health education is taught in the teacher education programme, explain with example. यानी स्वास्थ्य शिक्षा से आप क्या समझते हैं, शिक्षक शिक्षा कार्यक्रम, स्वास्थ्य शिक्षा क्या दी जाती है, क्यों दी जाती है, और उसको उदाहरण सहित बताना था। अब आते हैं हम लोग यूनिट टू के क्वेश्चंस, यानी कि यूनिट टू में भी दो क्वेश्चंस है, जैसा कि देख पा रहे होंगे, तीन नंबर और चार नंबर। तो तीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रखा है, जरा जूम करके दिखाते हैं, अच्छा से क्लियर दिखेगा। तो इसमें कह रहा है what is balance diet, prepare the effective balance diet with the important component. संतुलित आहार क्या है और सभी महत्वपूर्ण घटकों को प्रभावित संतुलित आहार का एक चार्ट बनाना है। फिर आते हैं यूनिट टू का क्वेश्चंस। तो यूनिट टू का क्वेश्चन है what is food hygiene, suggest way to prevent water borne deficiency disease. यानी खाद्य स्वच्छता क्या है और जल जनित कमी से होने वाली बीमारियों से बचाने का उपाय बताना है। तो ये यूनिट टू का क्वेश्चन था। फिर ऐसे ही आपको यूनिट थ्री के क्वेश्चंस दिखा रहा हूँ। तो ये है यूनिट थ्री का क्वेश्चंस, देख पा रहे होंगे। तो यूनिट थ्री में क्वेश्चंस जो है ये दो क्वेश्चंस है, पांचवा और छठा। पांचवा है लिखा हुआ है state the importance of yoga in human life, यानी कि मानव जीवन में योगा का क्या महत्व है। Give a descriptive of any four yoga asana, यानी कि दैनिक जीवन में शैली या पीढ़ी के अनुसार चार योग्य आसनों को उपयोगिता बताना था, इम्पोर्टेंस बताना था। ये क्वेश्चन पाँच था। और फिर अगर आप पाँच का नहीं जवाब देना चाहते हैं तो छः का क्वेश्चन है, जिसमें से आपको चार ऑप्शंस दिए गए थे। इसमें से यानी एक तरीके से निबंध आया था, निबंध जिसको संक्षिप्त में टिप्पणी करना था, शॉर्ट नोट्स लिखना था। एक था health politics, role of media, Covid nineteen, blood bank. तो ये चार में से किसी दो पर निबंध लिखना था, जो कि ये चौदह मार्क्स का क्वेश्चन था। और ऐसे जैसे कि हम पहले बता चुके हैं, आपको प्रीवियस पेपर पर, फर्स्ट पेपर पे आपको लिखा हुआ रहता है कि टोटल चालीस मार्क्स का है। चालीस मार्क्स में जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, पहला क्वेश्चन थर्टीन मार्क्स का था, पहला क्वेश्चन थर्टी मार्क्स का था, तेरह मार्क्स का। फिर वैसे ही अगर हम बात करें तो दूसरा क्वेश्चन भी तेरह नंबर का है, दूसरा नंबर यानी कि यूनिट टू में जो क्वेश्चन है वो भी तेरह नंबर का है, तो तेरह तेरह हो गया छब्बीस। और यूनिट थ्री का क्वेश्चन जो है वो चौदह मार्क्स का है। तो कुल मिलाकर ये तीन क्वेश्चंस का जवाब देना था और तीन क्वेश्चन चालीस मार्क्स के थे, यानी पहला दूसरा तेरह का था, तेरह प्लस तेरह और फिर लास्ट वाला चौदह, यानी एक बनाते तो सात नंबर और दूसरा बनाते तो सात नंबर, यानी कि ये सात सात पे डिवाइड था। तो इस तरीके से टोटल चालीस मार्क्स का था। और ये टोटल पेपर पचास मार्क्स का होता है, दस नंबर प्रैक्टिकल वो कॉलेज से दिया जाता है। तो इस तरीके से आज के लिए वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं। Thank you.